हेलो गाइस, आज मैं यहाँ पे पूरा अकाउंट असिस्टेंट का सिलेबस यहाँ पे शुरू करने जा रहा हूँ फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के लिए। और सभी वीडियोस देखने के लिए मेरा Jkssb Special channel सभी सब्सक्राइब करें। आज पहला टॉपिक शुरू करने जा रहा हूँ और ये टॉपिक है lakes of india. तो चलिए शुरू करते हैं lakes of india. सबसे पहले मेजर lakes. लेक होता क्या, सबसे पहले हम जानेंगे कि लेक की डेफिनेशन क्या है। तो a lake is a body of fresh और salt water of considerable size. तो गाइज यहाँ पे ध्यान रखेंगे सभी की कंसीडरेबल साइज, कोई ज्यादा यहाँ पे बड़ा साइज नहीं देखने को मिलेगा, एक कंसीडरेबल साइज होता है लेक का और चारों तरफ उसके पानी होता है। lakes में भी नेचुरल और मैन मेड, lakes नेचुरल भी हो सकता है और मैन मेड भी हो सकता है। और चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं वुलर लेक के बारे में। तो सबसे पहले गाइज याद रखेंगे कि वुलर लेक जो है ये टेक्टोनिक एक्टिविटी से बना हुआ है और ये एक हेलो गाइज, आज मैं यहाँ पे पूरा अकाउंट असिस्टेंट का सिलेबस यहाँ पे शुरू करने जा रहा हूँ फाइनेंस अकाउंट असिस्टेंट के लिए। और सभी वीडियोस देखने के लिए मेरा Jkssb Special channel सभी सब्सक्राइब करें। आज पहला टॉपिक शुरू करने जा रहा हूँ और ये टॉपिक है lakes of india. तो चलिए शुरू करते हैं lakes of india. सबसे पहले मेजर lakes. लेक होता क्या, सबसे पहले हम जानेंगे कि लेक की डेफिनेशन क्या है। तो a lake is a body of fresh और salt water of considerable size. तो गाइज यहाँ पे ध्यान रखेंगे सभी की कंसीडरेबल साइज, कोई ज्यादा यहाँ पे बड़ा साइज नहीं देखने को मिलेगा, एक कंसीडरेबल साइज होता है लेक का और चारों तरफ उसके पानी होता है। lakes में भी नेचुरल और मैन मेड, lakes नेचुरल भी हो सकता है और मैन मेड भी हो सकता है। और चलिए सबसे पहले हम पढ़ते हैं वुलर लेक के बारे में। तो सबसे पहले गाइज याद रखेंगे कि वुलर लेक जो है ये टेक्टोनिक एक्टिविटी से बना हुआ है और ये एक ऑक्सबो लेक है। यहाँ से सीधा सीधा एक एमसीक्यू बन सकता है कि which of the following is an oxbow lake. तो चार ऑप्शन आपको दिए जा सकते हैं, वुलर लेक, डल लेक और दो तीन लेक और आपको दिए जा सकते हैं और उसमें से बोला जा सकता है कि ऑक्सबो लेक जो है वो कौन सा है। तो on the Jhelum river, Wular lake आपको पता है सभी को कि ये झेलम रिवर पे है जम्मू कश्मीर में, और इसमें एक प्रोजेक्ट भी है, पावर प्रोजेक्ट, जो कि तुलबुल प्रोजेक्ट इसके ऊपर देखने को मिलेगा और this is the largest fresh water lake in India. Next है डल लेक।
नेक्स्ट है Dal lake. It is a beautiful and an important lake of Jammu and Kashmir which is famous for tourism. तो डल लेक हम सबको पता है कि ये श्रीनगर के, श्रीनगर में है और श्रीनगर के बीचों बीच it is one of the most important lake of Jammu and Kashmir. It is called the jewel in the crown of Kashmir. This is very important. Jkssb कभी कई बार इस पे क्वेश्चन पूछ चुका है। It is called the jewel in the crown of Kashmir. And और यहाँ पे डल लेक से आपको एशिया का लार्जेस्ट ट्यूलिप गार्डन भी देखने को मिलेगा और डल लेक के बैंक पे आपको एशिया का largest tulip garden Indira Gandhi memorial tulip garden भी सिचुएटेड है। नेक्स्ट गाइस है Sambhar lake, very very important. ये राजस्थान का लेक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक है। It is India's largest inland salt water lake. Guys ये याद रहेंगे आप बात कि ये largest inland salt water lake है और जो कि राजस्थान में है, सांभर लेक। और सांभर लेक के अलावा यहाँ पे पंचभद्र और दिदवाना लेक भी आपको देखने को मिलेगा और ये सारे राजस्थान में आपको साल्ट वाटर lakes मिलेंगे और इन लेक से आपको बहुत सारा साल्ट प्रोड्यूस किया जाता है। तो पंचभद्रा, दिदवाना और Sambhar lake are in Rajasthan. Next Dhebar lake. Dhebar lake का एक और नाम याद रखेंगे आप, दैट इज जैसामंड लेक, जो कि एशिया का सेकंड लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक है। It is considered largest now as the upper lake in Bhopal, India's largest artificial lake in Asia, has almost dry up due to lack of rainfall. Next है guys Ukai lake. Ukai is man made lake on Tapi river located in Gujarat. तो उकाई लेक अगर आपको पूछा जाएगा तो आप सीधा सीधा मार्क कर सकते हैं कि ये गुजरात में है। नेक्स्ट है Govind Sagar lake. Govind Sagar is an artificial lake formed near Bhakra Nangal dam in Himachal Pradesh. Govind Sagar dam जो है आपको मिलेगा हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है Nagarjuna Sagar dam. Nagarjuna Sagar dam is on Krishna River, Nizam Sagar on Manjra River and Tungabhadra in Karnataka. Guys next lake जो है वो है गोविंद बल्लभ पंत सागर, जिसके ऊपर आपको रिहांड डैम भी देखने को मिलेगा। It is man made lake formed on Rihand river, a tributary of Son river in the state of Chhattisgarh and Uttar Pradesh. Next guys बहुत ही इंपॉर्टेंट लेक मैं आपको बताने जा रहा हूं, आप है Loktak lake. It is largest fresh water lake in north east India. और अभी Jkssb ने इस पे क्वेश्चन पूछ भी चुका है कि कौन सा लेक है जो नॉर्थ ईस्ट का लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है, और वो है लोकटक लेक। तो इसको ध्यान रखेंगे। और इसी नेशनल, इसी लेक के बीच में एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क भी है वर्ल्ड का और उसका नाम है केबुल लामजाओ नेशनल पार्क। इस बात को भी आप ध्यान में रखेंगे। Situated on this river, it is the last natural refuge of the endangered Sangai deer. और यहाँ पे संगाई डियर भी आपको देखने को मिलेगा केबुल लामजाओ नेशनल पार्क में। नेक्स्ट है guys Chilika lake, one of the most important lake of India. Chilika lake Orissa में आपको देखने को मिलेगा और ये लार्जेस्ट ब्रैकिश वाटर लगून है इंडिया का। Chilika lake is the largest wintering ground for migratory birds and largest nestling site for olive ridley turtles. तो ये गाइस बात याद रखेंगे कि this lake is famous for olive ridley turtles. Next lake is Kolleru lake. Kolleru lake is largest lake formed in the deltaic region of Andhra Pradesh. तो कोलरू लेक आपको जो है आंध्र प्रदेश में मिलेगा। It is situated between Krishna and Godavari river. तो ये कृष्णा और गोदावरी रिवर के बीच में आपको देखने को मिलेगा और ये world largest natural fresh water fish producer है। तो this JKSSB can ask this type of questions, which of the following is the world largest natural fresh water fish producer lake? That is Kolleru lake and, uh, and it is in Andhra Pradesh. Next is Pulicat Lake. It is second largest brackish water lake in India. तो largest brackish water lake, second largest brackish water lake in India is Pulicat Lake. And, uh, you must also note that Sri Harikota Island, it is located between Andhra Pradesh and Tamil Nadu, and Sri Harikota Island is located on the northern tip. So Pulicat Lake is in Andhra Pradesh. Next is Vembanad Lake. तो एक बात नोट करेंगे इसके बारे में, Vembanad Lake is the longest lake of India and it is situated in Kerala. And, uh, one another thing is, uh, to note about this is Nehru Trophy boat race is conducted every year in this lake. This point should be noted here. Next is Lonar Lake. Lonar Lake is in Maharashtra and it is a crater lake which has been formed due to meteorite impact. तो लोनार लेक जो है महाराष्ट्र में है और ये एक क्रेटर लेक है जो कि मेटेराइट की वजह से, मेटेराइट के इम्पैक्ट की वजह से बना हुआ है। नेक्स्ट है Hussain Sagar lake. Hussain Sagar lake is in Hyderabad and Secunderabad. Hyderabad and Secunderabad के बीच में है, which provides transportation facilities between these two cities. Next lake is Cholamu Lake. Cholamu Lake is situated in the northern part of Sikkim at the height of 5330 meter, making it one of the highest lake of the world. Tista River originates from here, so it is important. Uh, Cholamu Lake is in Sikkim. और यहाँ से एक बात याद रखेंगे कि तिस्ता रिवर का ओरिजिनेट यहाँ से होता है।
Next is Renuka lake. Renuka lake is situated in Sirmaur district of Himachal Pradesh. So it is very important, इसके बारे में आप यही याद रखो कि रेणुका लेक जो है हिमाचल प्रदेश में है and it is the largest lake in Himachal Pradesh. तो ये बात भी याद रखेंगे, हिमाचल प्रदेश का लार्जेस्ट लेक जो है वो है Renuka lake. Next is Roopkund. Roopkund, इस पे यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है, आप याद रखेंगे इस बात को। इसको मिस्ट्री और स्केलेटन्स लेक बोलते हैं। It is high altitude glacial lake in Uttarakhand. तो ये बात याद रखेंगे, ये उत्तराखंड में है और it was discovered by Rangar H K Madhwal in 1942। तो इसका नाम भी याद रखेंगे आप रूपकुंड लेक के लिए। तो रूपकुंड लेक आपको मिलेगा उत्तराखंड में। Next is Sasthamkotta lake. Sasthamkotta lake is very very important. Jkssb ने भी इस पे क्वेश्चन पूछा हुआ है। It is the largest fresh water lake in Kerala. तो ये भी केरल में देखने को मिलेगा आपको। वेम्बनाड लेक और सस्तमकोटा लेक जो है, दोनों लेक आपको केरल में देखने को मिलेंगे। This lake is designated as a wetland of international importance under the Ramsar Convention since November 2002. तो ये भी बात याद रखेंगे कि ये रामसर कन्वेंशन के अंडर है 2002 से। और अगर अब बात करें हम कि हमारे इंडिया में अब रामसर साइट्स कितनी है, तो एट प्रेजेंट 47 रामसर वेटलैंड साइट्स हैं हमारे इंडिया में। Tawa reservoir. Tawa reservoir is a reservoir on the Tawa river in central India. It is located in Hoshangabad district of Madhya Pradesh. तो तवा रिजर्वियर हमें देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश के होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में। Next is lake Tsomgo. Tsomgo lake जो है इसको सोमगो लेक बोलते हैं और चांगू लेक भी बोलते हैं। इसे glacial lake in the east Sikkim. तो ये भी आपको सिक्किम में देखने को मिलेगा। तो इससे पहले हमने एक और लेक सिक्किम में पढ़ लिया है, वो है चोलामू लेक। और नेक्स्ट ये है सोमगो लेक। नेक्स्ट लेक है Bhimtal lake. It is located in the town of Bhimtal, Uttarakhand with a masonry dam built in अठारह सौ तिरासी में। It is the largest lake in Kumaon region known as the lake district of India. तो ये याद रखेंगे, ये कुमाऊं रीजन का सबसे बड़ा लेक है और इसको लेक डिस्ट्रिक्ट ऑफ इंडिया भी बोलते हैं। तो भीमतल लेक आपको उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। तो lakes के बारे में यही पूछ सकते हैं आपको कि कौन सी स्टेट में है और लार्जेस्ट और हाईएस्ट लेक के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है चेम्बरमबक्कम लेक। चेम्बरमबक्कम लेक आपको जो है चेन्नई में देखने को मिलेगा, तमिलनाडु में। It is one of the two rain fed reservoirs from where water is drawn from the supply of Chennai city and the other one being is Puzhal lake. The Adyar river originates from this lake. तो इसके बारे में आप इतना ही याद रखेंगे, यह तमिलनाडु में है और यहाँ से अडियार रिवर का ओरिजिनेट होता है। Next is Nainital lake. Nainital lake एक क्रिसेंट शेप लेक है जो कि नैनीताल डिस्ट्रिक्ट ऑफ उत्तराखंड में आपको देखने को मिलेगा। तो नैनीताल लेक उत्तराखंड में आपको देखने को मिलेगा। उत्तराखंड में अभी हम दो लेक पीछे भी पढ़ चुके हैं, एक भीमताल लेक और दूसरा हमने रूपकुंड लेक यहाँ पे पढ़ा है। नेक्स्ट है Bhojtal lake.
भोज तल लेक पे अभी जेएसए में क्वेश्चन पूछा हुआ था। It is also known as upper lake, इसको अपर लेक भी बोलते हैं। Lies on the western side of the capital city of Bhopal, Madhya Pradesh. तो ये मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। It is the largest artificial lake in Asia और ये लार्जेस्ट आर्टिफिशियल लेक भी है। Next is Ashtamudi. Ashtamudi is located in Kollam district of Kerala. तो ये आपको केरल में देखने को मिलेगा अस्थमुडी लेक। इससे पहले वेम्बनाड लेक के बारे में भी हम पढ़ चुके हैं, वो भी केरल में था, और सस्थम कोटा लेक भी केरल में देखने को मिला। और ये तीसरा लेक है जो है अस्थमुडी, जो कि कोलाम डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा। It is the second largest wetland ecosystem in Kerala और ये केरल का सेकंड लार्जेस्ट वेटलैंड भी है। गाइज ये आप मैप भी देख सकते हो इंडिया का, जहाँ पे आपको पूरी lakes के बारे में, ये जम्मू कश्मीर है हमारा, जहाँ पे वुलर लेक, डल लेक, ये आपको डल लेक देखने को मिलेगा यहाँ पे, और ये वुलर लेक है हमारे जम्मू कश्मीर का। और इसके अलावा हम भी हमने पढ़ा है यहाँ पे हिमाचल प्रदेश में रेणुका लेक, जो कि जम्मू कश्मीर हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा लेक है, और हिमाचल प्रदेश में सूरज तल है, चंद्र तल है और नाको लेक है। और उसके बाद अगर हम पंजाब की बात करें तो पंजाब में हरिके लेक है, और उसके बाद रोपर लेक देखने को मिलेगा हमें पंजाब में। हरिके और रोपर ये दो इंपॉर्टेंट लेक हैं पंजाब के। और हिमाचल की बात करें तो रेणुका लेक जो कि सबसे बड़ा है, और चंद्रतल लेक और सूरज तल। पैंगोंग और सो मोरीरी लेक हमें लद्दाख में देखने को मिलेंगे। और उसके बाद उत्तराखंड की अगर बात करें तो skeletons and mystery lake, Roopkund lake और नैनी लेक यहाँ पे देखने को मिलेगा, और भीमतल लेक भी यहाँ भी हमें देखने को मिलेगा। नेक्स्ट राजस्थान में हमने देखा था पुष्कर लेक, सांभर लेक, नाकी लेक, ये सब साल्ट वाटर लेक हैं। और उसके बाद धेबर लेक यहाँ पे देखने को मिलेगा। Dhebar lake is the second largest artificial lake of India. Rajsamand lake, Rajsamand भी लेक यहाँ भी हमें, पंचभद्र लेक, ये सब साल्ट वाटर lakes हमें देखने को मिलेगा। नेक्स्ट भोजतल लेक हमें जो है मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगा। उसके बाद उड़ीसा में चिलिका लेक और ये लोकटक लेक जो है मणिपुर में, ये जो लोकटक लेक है गाइस, और ये गाइस लोकटक लेक हमें देखने को मिल गया। ये लार्जेस्ट लेक है नॉर्थ ईस्ट इंडिया का।
और लोकटक लेक के बाद हमें लोनार लेक महाराष्ट्र में देखने को मिलेगा और हुसैन सागर लेक मैंने आपको बोला था हैदराबाद तेलंगाना में देखने को मिलेगा। उस्मान सागर लेक है, कोलरू लेक जो कि आंध्र प्रदेश में, और पुलिकेट लेक देखो आप बाउंड्री पे है तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की, लेकिन इसको कंसिडर किया जाता है ये आंध्र प्रदेश में ही है। और केरल में तीन लेक थे, वेम्बनाड लेक, अस्तमुडी लेक और सस्तमकोटा लेक, आ, सारे इंपॉर्टेंट लेक हैं। और उसके बाद तमिलनाडु में मैंने आपको चेम्बरम बक्कम लेक आपको बताया था और वीरानम लेक भी यहाँ पे ही देखने को मिलेगा गाइस। और सैंगमो लेक आपको देखने को मिलेगा और चोलामू लेक भी आपको सिक्किम में ही देखने को मिलेगा। तो ये था गाइस पूरा लेक्चर आपका lakes पे, इंडिया के lakes मैंने आज अब कवर कर दिया और नेक्स्ट वीडियो बहुत जल्दी आपकी नेक्स्ट किसी और टॉपिक में आने वाली है। तो गाइस सब्सक्राइब करें मेरा channel Jkssb Special.